तुमस्कार आपके साथ मैं हूँ विद्यानाथ जा आप टाइमस्टाउन भारत देख रहे हैं आज पूरी दुनिया हिंदुस्तान की तरफ देख रही है क्योंकि हिंदुस्तान में सबसे बड़ा सम्मेलन हो रहा है और ये आयोजन है G20 का G20 सम्मिट पर इस वक्त की जो बड़ी ख़बर है वो सबसे पहले आपको बता देते हैं G20 सम्मिट का पहला सत्र चल रहा है पहले सत्र में वैश्विक मुद्दे पर चर्चा की जा रही है सम्मिट में पीम ने सबका साथ सबका विकास का मंत्र दिया पूरी दुनिया को ताकि पीम ने कहा कि अविश्वास के संकट को मिलकर खत्म करना होगा ये समय हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय है दानमंतिर नारेंद्र मोदी ने याद दिलाया कि कैसे कोरोना के वक्त में पूरी दुनिया हाथ पकड़ कर एक दूसरे के साथ आगे बढ़ी थी ठीक उसी तरीके से और विश्वास के संकट की वज़े से जो इस वक्त युद के हालात हैं उसको खत्म किया जा सकता है वशरते की इस संकट से बाहर निकला जाए एक दूसरे पर विश्वास महाली हो और ये छे तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं देखे कैनेडा के प्रदान मंतरी हैं इटली के प्रदान मंतरी बांगला देश के प्रदान मंतरी हैं और इसके अलावा आप देख रहे हैं कि तमाम अलग-अलग राश्टों से आस्ट्र विवस्ता हो या पिर सिमाओं की सुरक्षा दोनों ही मुद्धे पर भारत पूरे दमखं के साथ खड़ा नजर आया है और आगे बढ़ता हुआ नजर आया है इसके पीछे बड़ी वज़ा है पिये मोदी का दुनिया से सम्वेदन शील्ट संबाद और सपश्ट विदेश नि हम एक तुछरे की ताकतों को जोड़कर फूरे विश्व खास तौर पर ग्लोबल साउथ के कल्यान में महत्पण योगदान दे सकते हैं 21 सदी एजिया की सदी है हम सब की सदी है मदरब डेमोकरसी है हम राज को भी एक परिवार के रुपे देखते हैं और विश्व को भी एक परिवार मानते हैं वसुद है उप्रों काम सूत्र एक, संकल्प एक, साध एक और साधनाए वसुद है को टुम्बकम ये वो मंत्र है जो 2014 के बास से सैकड़ों बार विश्व के मंचों पर गूँचा है और बीते करीब 9 वर्षों में पियम मोदी ने वसुद हैफ को टुम्बकम के इसी सूत्र से वैश्विक जगत के दिल को जीता है और आज दुनिया दिल्ली में और नया भारत मित्र देशों के दिल में बीते एक दशक में भारत ने वर्षों में अगर अपनी भूमी का बदली है वो ज्याता मुखर, ट्रकहर और निखर कर सामने आया है तो इसमें एहम भूमी का रही है पियम मोदी के विजन और वर्जन की इसमें भारत की अर्थ विवस्था, इंफ्रस्ट्रक्शर, आंतरिक सुरक्षा, सीमा सुरक्षा और विदेश टीती सबसे एहम पैरामीटर रही जिनकी बुन्यात पर नए भारत की नीव 2014 के बाद से पियम मोदी ने रखी आज भारत में विश्थो का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इको सिस्टिम है भारत में इस समय सों से भी अधिक यूनिकॉन है आई टी, टलिकॉम, फिंटेक, एई आई और सेमिकंट्रक्टर्स जैसे क्षेत्रों में हम मेक इन इंडिया, मेक फर दे वर्ल्ड के वीजिन को आगे बढ़ा रहे हैं ये चुनावी दावे नहीं है, बलकि वो सच्चाई है जो बीते करीब एक दशक में दुनिया ने देखी है और मानी 2014 के पहले और आज के भारत की तस्पीर ही मोदी की गढ़ी तस्पीर है और नए भारत की हर एक उपलब्धियां अब दुनिया को चौका दी है विश्व बैंक ने अपने G20 डॉकुमेंट में भारत के डिजिटल पब्रिक इंफ्रस्ट्रक्शर यहें DPI की सराहना किये इस व्यशिक संस्था ने कहा है कि भारत में DPI का एक परिवर्तनकारी असर पढ़ा है जो financial inclusion से भी कहीं आगे की चीज है वर्ल बैंक के दस्तावीज में यह भी का गया है कि भारत में केवल 6 साल में ऐसे मीर के पत्थर हासिल किये हैं जिसमें करीब 5 दशक का समय लग सकता था और 23 गति के ऐसे ही बदलावोंने दुन्या के मंच पर भारत की नई घुमिका और उस भरोसे का नया अध्याय लिखा है जो अब आर्थिक मंदी से जूचते योरप और अमेरिका तक को एक नई उमीद के तोर पर दिखता है मतलब ये कि अगर भारत साथ है तो मुश्किल रास्ते आसान हो सकते भारत में निवेश करने के लिए होड मच हुई है आज भारत दुनिया में पांचवे नंबर की सबसे बड़ी आर्थिक ताकत है और हर बड़ा एक्षपर्ट कह रहा है कि अगले कुछ साल में भारत टॉप फ्री में होगा 2014 के बार मोदी ने नए भारत का परचे दुनिया से कराया जिसमें भारत की भूमिका मजबूती के साथ लिखे गया भारत ने अपनी दमदार विदेश नीती के बदलाव को दुनिया की जमीन पर उतारा मोदी रेजीम का हिंदुस्तान अपनी शर्टों पर चलता है और पूरी दुनिया को एक परिवार के तौट पर देखता है दुनिया जानती है कि मोदी के पास वसुधैफ को टुम्बगम का वो सिध मंत्र है जो वास्तों में विश्व शान्ती, विश्व सम्रद्धी, निरोगी विश्व, समारता से भरे विश्व और आतंग मुक्त दुनिया की गैरेंटी बद सकता है पियम मोदी के ग्लोबल कद और किरदार दोनों के असर को दुनिया नजर अंदास नहीं कर सकती यही वज़ा है कि चाहे महामारी से लड़ने की बात हो, आर्थिक मंदी से उबारने की बात या फिर रूस-युक्रेन जंग को खत्म करवाने की बात अगर दुनिया के उमीद किसी तरफ दिखती है तो वो पियम मोदी है फालेंशल टाइम्स के मुताबिक प्रडेन के प्रधार मंत्री रिशिस सुनक, G20 शिकर समिलन में पियम मोदी से यूक्रेन पर आकरमाण रोकने के लिए रूस से बात करने का आगरा करेंगे इसलिए मोदी की भूमिका को पश्चिमी देश एहम मानते हैं वहीं पियम मोदी भी शान्ती की बात कई बार कह चुकी है यूक्रेन के संकट के आरम से ही हमने तुरंत युद्धिविराम का आवान किया और इस बात पर जोर दिया था कि विवात को सुल जाने के लिए बात्चित ही एक मात्र उपाए है दुनिया के मंच पर कैरिस्मेटिक मोदी नए भारत के साथ दुनिया को मिस्मराइज कर रहे है मोदी काल में ग्लोबल साउथ में भारत एक लीडर के तौर पर स्थापित हो चुका है और ये बदलाव देश ही नहीं बलकि दुनिया को नई उम्मीदों से जोडता है आशियान भारत की एक्टिस्ट पॉलिसी का केंद्रियस तंभ है भारत आशियान सेंट्रलिटी और इंडो पसिफिक पर आशियान के आउटलुक का पूरुन समर्थन करता है भारत के इंडो पसिफिक इनिसेटिव में भी आशियान खेत्र का प्रमुक स्थान है 21 सदी एशिया की सदी है हम सब की सदी है फ्री और ओपन इंडो पसिफिक की प्रगती में और ग्लोबल साउथ की आवाद को बुलंद करने में हम सब के साजे हीत है और यही संकल्ब, यही संबाद भीतर और बाहर कुछ लोगों को परेशान कर रहा है चीन की सुपरपावर बनने की हसरतों को पियम मोदी के इसी संकल्फों ने खंड-खंड कर दिया है यही वज़ा है कि चिड़े चीन ने G20 की बैठक से दूरी बनाई है खबर ये भी है कि खाड़ी देशों में चीन के BRI को मात देने के लिए भारत और अमेरिका एक बड़ी डील करने जा रहे है अमेरिका, भारत, UAE और साओधी अरब G20 सम्मिनन के दौरान रेलवे को लेकर डील का एलान कर सकते है इसके तहट खाड़ी और अरब देशों के बीच संपक को बढ़ाने के लिए रेलवे नित्वर्ग स्थापित किया जाएगा मोदी की यही स्ट्रेटेजी और विजन चीन से लेकर नए भारत की बदली तस्वीर से चिड़े चेहरों की टेंशन है लेकिन सच यह है कि राश्वात की लकीर पर भारत का नया गीत भारतियों को गौरव से भरता है और दुन्या को शांती और सथभावना की नई उम्मीदों से